हेलो गाईज विल्कम बैक तो माई यूटीब चैनल कैसे हैं गाईज आप लोग मेरा लुक देखकर के थोड़ा थोड़ा तो आप लोग समझ गए होंगे जैसा कि लोड़ी आ रही है तो मैं इजी स्टेप के साथ आप लोगों को मेकप बताऊंगी तो देखिए और सीखिए स सबसे पहले करोंगी मैं अपने फेस को क्लीण आइसे को शलाया नहीं है पर फिर भी होता है कि एक बार फेस अच्छे से लें कर लिए पेस को करलिया है मैंने क्लीन अब मैं लगारी ऐम फेस मॉस्ट अ City मैं लाओग बनातिर्श दायाज यग पस्ट अने साब से पहले आई मैं यूज करूंगी ब्राउन कलर का ईशेड़ों इसके कर रही हूं मैं ब्लेंडिंग इधर साइड भी थोड़ा सा डाग ब्राउन शेड लूँगी सेम इधर भी हलका डाग अब मैंने लिया है ब्लेक कलर का ईशेड़ों इसको करूंगी मैं ब्लेंड ब्राउन कलर के साथ इस वाली आइस पर भी अब मैं ब्लेक कलर का ईशेड़ों यूज़ कर रही हूं इसको करूंगी ब्राउन कलर के साथ ब्लेंड लाइटिंग थोड़ी कम लग रही थे और मुझे समझ नहीं आ रहा था और प्रॉपर दिग भी नहीं रहा था क्योंकि विशाल जी थे नहीं तो अभी आये हैं जो कि मैं लाइटिंग सेट नहीं करती यही करते हैं तो लाइटिंग बहुत कम लग रही थी और मुझे लग रहा था कि कलर भी आप लगों को समझ नहीं आ रहा होगा तो इसलिए अब लाइटिंग देख सकते आप कितना अच्छा जो भी लगा रही मैं प्रॉपर दिख र बताया था आज जो मेरी ड्रेस का कलर है वो ब्लैक है तो मैं अगें ब्राउन कलर ले रही हूं अब मैं लगाओंगी आईलाइनर मैं इस में लग गया है तो मैं इस लाइनर को थोड़ा सा करूंगी ब्लैंग इसे बहुत अच्छा लुक आता है इसका तो मैंने आज नेकप कर लिया है अब मैं कर लेते हूं हलका साइस के नीचे से क्लीन अब पहले बेस बनाती हूँ फिर जो भी है कम्पीट करने और मैंने आज ब्लेंडिंग वाला लाइनर लगाया है ब्लेंड कर लिया है मैंने अभी पहले बेस बना लेती हूँ उसके बाद देखती हूँ आइस के कुछ करना है ऐलेस लगाऊंगी तो वह भी आपके लोगों को अब मैं यूज कर रही हूँ फेस पे प्राइमर यूज कर रही हूँ मैं कंसीलर जो मेरी स्किन का टोन है उससे दो टोन डाक शेड में यूज कर रही हूँ इसको करूं है ब्लैंड अब मैं यूज कर रही हूँ फांडेशन कंसीलर को कर लिया था मैं ये अच्छे से ब्लैंड कर दो लाँ कर रही Immer तो बेस हो चुका है मेरा ब्लेंड यूस करें में ट्रांसलुशन तो टैपिंग मुशन में रहेंगे करेंगे जितना भी एक्स्ट्रा था मैं में क्लीन यूज़ कर रहे हूं ब्लेश है अब यह थोड़ा जाधा लग रहा होगा आप लोगों को पर अभी थोड़ी दिर में जब मैं इस पर हाइलाइटर लगाँगी तो यह नॉर्मल हो जाएगा तो ब्लेशर हो चुका है मेरा यूस अब मैं करूंगे हाइलाइटर अब देख सकते हैं आपने किकना ब्यूटिपल लगड़ा है अब करूंगे में आई ब्रूस फिल मैं यूस करूंगे आउटर कॉर्न पे गोल्डन लाइट गोल्डन कलर का शेड हाइलाइटिं के लिए इसको भी कर दूंगी में ब्लैंड तो अभी लगाँगी में आई लैसेज जो कि मेरे लिए तो बहुत एजी है और आप लोग भी लगा सकते हैं इसको बस सेंटर से इसको रख करके सेंटर से सबसे पहले प्रेस करेंगे और फिर एंड से और आप देख सकते हैं लग चुके आई लैसेज मेरी दूसरी वाली में भी बहुत एजी आई लैसेज लगाना आप लोग भी लगा सकते हैं पहले सेंटर में रख करके प्रेस करके फिर साइडों से आप कर सकते हैं अब मैं यूज करें ब्राउन कलर का आई शेडो जिसे मैं आईस के नीचे कर रहें ब्लैंड थोड़ा स्मोकी लुग दिया है तो मैंने नीचे डाप नहीं कर रहा है तो अब करूँ ये लिप्स की आउटलाइन में आउटलाइन हो चुके है मेरी अब मैं करूंगे इसमें लोग्स्टिक फिल मैंने न्यूट शेड़ी लगाया है क्योंकि मेरा आई मेकप इसमोकी में है आईज में आज लगाने वाली हुमें वाइट का जिल अब यूज कर रही हुमें मस्कारा कर में लोगाय मैं आजिर्ध दो मारी आई शेर्य आईएर हुमे खिलेक क्या में त सो गाइज कैसा लग रहा है मेरा लुक कुमेंड करके बता यहे और 6 लग रहा है अभी फुल लुक में आप रहा हो एक के भाइब मैं तेर ब्लुब अप ल आज मैंने कोई भी ग्लीटर कोई भी शिमन नहीं लगाया आइस पर तभी आप आइस देख सकते हैं कितनी ब्यूटिफुल लग रही है और बेस भी कितना स्मूध है बहुत ही इजली बताया हुआ है और पहले भी मैं आप लोगों को बताती हूं और आप लोग प्राय करें औ और क्या सीखना है वो भी कमेंट करके आप लोग बताया करिए और गाइस आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो प्लीज जो लोग नए आ रहे हैं मेरे चैनल पर वो सब्सक्राइब करें जिससे कि मैं अच्छे अच्छे मेकप आप लोगों को दिखा सुकून वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर कमेंट जरूर करिएगा और सब्सक्राइब भी करिएगा तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वॉग में बाई